स्वागत है आपका खेल कूट चैनल वे एलो प्रेंट्स आज हम जानेंगे एक नए गेम पिकल बॉल के बारे में डिफिता। बहुत ही मज़ा आता है इसको कहले में यह जो आप कोत देख रहे हम इसको कर ऑफिएटी इन्चिस का कोट है जो Edmonton Double Size Coat होता है उसके बाद यहां पे यहां पर जो आपको Yellow Line दीख रहे हैं वो Side Line पर Base Line होता है जो Blue Line होती है हो Coat को दो पार्ट में Divide करते है जो Red Line दीख रहे हैं वो Net होती है बीच में जो जो नेट से ब्लू लाइन तक का पार्ट होता है उसको किचन एरिया कहते हैं सबसे इंपोर्टन पार्ट होता है कि जो सर्विस हम करते हैं वो अंडरेंड सर्विस करने करती है इस गेम में और जो सर्विस होती है वो क्रॉस कोट की जाती है जैसे कि आप पैडमेंटन में करते एक main rule होता है, जो double bounce rule होता है, जैसे हैं अगर एक side से ball को Lisa घृतया हो, सीकन्ड side पे, तो one bounce के बाद ही सामने वाला court में hit कर सकता है, जैसे हैं आप यहापे देख रहे हो, और फिर one bounce के बाद हीट करने के बाद, second, जो court में जाता है ball, तो second bounce होने के बाद ही सामने वाला hit कर सकता है तो इसे कहते हैं double bounce rule उसके बाद आप direct rally कर सकते हो वहाँ पे bounce चाहिए ही होगा ऐसी जरूरत नहीं होगी तो यहाँ पे आपको kitchen area दीख रहा है जो हमने पहले देखा वहाँ पेर रखे direct ball hit नहीं कर सकते हैं आपको one bouncy ball hit करना पड़ेगा तो दोस्तों यह था हमारा pickle ball आप भी खेलिए दोस्तों को बताईए enjoy कीजिए safe रहे हसते रहे